हमारी पार्टी जन्ता जली उनाइटेड समर्थन करते हैं हम समर्थन इसलिए करते हैं कि हमारा विश्वास है महिला ससक्ति करन लेकिन जो सरकार ने जो बिल लाया है और जो इनकी मंसा है वो मंसा इनको महिलाओं को सांसद में या विधान सभाओं में आरक्षन देना नहीं है ये 26 पार्टियों का जो आई एंडिया ये बना है उसका पैनिक रियक्षन है उसके पैनिक रियक्षन में इन्होंने ये बिल लाया है इनकी कोई मंसा नहीं है ये जुमला है सबसे बड़ा दोहजार चौबिस का चुनावी जुमला है ये महिलाओं को चलने का काम इस बार करना चाते हैं दोहजार चौदा में इन्होंने इस देस के बेरोजगारों को चला दो कड़ोर लोगों को रोजगार का वादा करके 2014 के में इन्होंने इस देश के गरीबों को चला काला धन लाएंगे सब के खाता में 15 लाग 20 लाग पहुंचाएंगे चलने का काम किया और इस बार इस देश की महिलाओं को ये चलना चाहते हैं इनकी मंसा नहीं है अगर इनकी मंसा अगर होती अगर इनकी मंसा होती तो 2021 में इन्होंने जाती आधारित जनगन्ना प्रारंब कराया होता इसलिए कि इस देश की मांग है इस देश की अवस्चता है कि जाती आधारित जनगन्ना आप कराएं और इस सदन में मांग होती रही आ नहीं कराइए इसलिए कि आपको कराना नहीं है आप गरीबों को अतिप मधु को पिछोड़ों को Phrateem नयाय करने में आपका विश्वास नहीं है आपका भरुसानम Nicht इसलिए आपने जनगना नहीं कराने करा हैं और अगर आप आपने शुरू करा होता है अब तक तो जनगना खतम हुआ होता है और हाज लागू हो गया होता ये महिला रक्षन बिल आज इसकी ज़रूट नहीं होगता। आप 334 ए जो आपने प्राद्धान किया है वो अनिस्टित काल तक चलता रहेगा और 2024 का भारी जुम्लेवाजी करके महिलाओं को चलने का काम करेंगे। लेकिन महिलाओं इस देश की जनता आपकी जान गई है आप भारी जुम्लेवाज आए आपके किसी जुम्ले पर उसको भरोसा नहीं है उसको विस्वास नहीं है। 4% महिलाओं को आरेक्शन दिया। 2015 में सरकार बनी महागट वंदन की सरकार बनी। 2016 में 35% सरराज्जी सरकार की सारी सेवाओं में आरेक्शन दिया महिलाओं को 1 साल के अंदर आपके तरह 4.5 साल इंतजार नहीं करते रहे। कल प्रधान मंतरी जी का सुन रहे थे आंकड़ा की बात कर रहे थे और यह आकड़ा तो आपको दूहजार नहीं से था काहिने की आपने जब बंगलोर में पटना में बंबाई में मीटिंग हुई तो आपकी घवडाहट हो गई और उस घवडाहट में आप लेके आए आप आ लुए दूबजी को उत्तर परदेश में तो अभी सुना रही थी को कहानी ते इसलिए बता रहे हैं एक कड़ोर तीस लाख एक कड़ोर तीस लाख गिरामी महिलाओं को बिहार की सरकार ने जी ही का के माध्यम से ससक्त करने का काम किया है घरीम महिलाओं तो इसलिए आप क candy संप्सक्रेंस कोई मतलब नहीं आए इस सरकार को अपनी कुर्सी से मतलब आए और उस कुर्सी को बचा है रखने के लिए कोई भी जुमलाय कर सकते हैं कोई भी दूले वादी ये कर सकते हैं इसलिए आप करें नारी आप करें जाती है जन्गरना आप तो देश की मांग है आप कहिए आप आज एलान करिये इस सदन में कि हम इस देश में जाती है धारी जन्गरना कराएंगे आप नहीं कराना चाहिए इसलिए कि आप उसका विरोज करते हैं आप आरेक्षन के विरोजि क्या हुआ बोले थे आपके जो संस्था पक एक हैं पीछे से जो संस्था आपको जो गाइड करती है उसने क्या कहा था आपको आरेसेस ये लोग बता रहें आरेसेस मोहन भागवत जी थे उन्होंने क्या कहा कि आरक्षन पर पुनर विचार होना चाहिए अरे बाह बाहरे सरकार आप चला रहे आरक्षन पर पुनर विचार होना चाहिए आरक्षन कोई आपके किरपा से आरक्षन आपके किरपा से नहीं है संबिधान के प्रापदानों के अनुसार है तो इसलिए आप क्या बात करिएगा आज अगर ये बिल आपने महिला आरक्षन बिल लाया इसमें भी अतिक पिछलों को पिछलों को आरक्षन दिया जाना चाहिए उनके भी आरक्षन का प्रापदान महिलाओं को होना चाहिए हम ल अलपत पर आरक्षन दिया है ये क्या बात करेंगे ये भी परवचन दे रहा है एक अलपत पर मिला है और अभी जब राजी की सरकार ने बिहार की सरकार ने जब जाती आधारित गरना कराने का फैसला किया तो सुप्रीम कोट में केंदर सरकार उसके बिरोज में खड़ी हो नारी सक्ती का जो नारी सक्ती बंदन की बात करते हैं बंदन की बात करते हैं अपना बंदन कर रहे हैं आप अपना बंदन कर रहे हैं अपने कुरसी का बंदन कर रहे हैं अपनी सत्ता का बंदन कर रहे हैं अपनी सत्ता को बचाने का बंदन आप कर रहे हैं आप वादा करते हैं आप 2014 में वादा किये और आपके ग्रीह मंत्री जी ने कह दिया यह जुमला होता है चुनाव में इसी तरह चलता रहता है आज आप बात करिएगा नारी सक्ति बंदन का 2024 के बाद कहिएगा अरे यह तो जुमला होता है इसे ही चलता है चुनाव में यही आपका यही आपका त्रित्र है और यही आपकी मंसा है इस देश की जनता आपके चेहरे को पहचान गई है आपको पहचान गई है आपके जहांसे में नहीं पढ़ने वाली आए आपको सत्ता से दो हजार चौबिस में मुक्त हगा वो भै आपको सता रहा है वो भै आपको सता रहा है और इसलिए ये बिल आप लेके आया है इसलिए इससे कुछ नहीं होना है और यही कहते हुए मैं इस बिल का समर्थन करता हूँ और इस बिल का समर्थन करते हु अपनी बात समा प्रता हुआ